कौन, क्या, कब, कहाँ, क्यों और कैसे? आप प्रश्न पूछें, हम उत्तर देंगे। प्रश्न, नोत्रे डेम कैथेड्रल को क्या हुआ? अपनी नारी सुलभ कोमलता के लिए जानी जाने वाली फ्रांस की राजधानी पेरिस स्थित नोत्रे डेम कैथेड्रल को विश्व का सबसे प्रसिद्ध कैथेड्रल या गिरजाघर कहा जा सकता है। 15 अप्रैल 2019 को इसमें आग लगने के समाचारों को समूचे विश्व ने अविश्वास के साथ सुना और देखा। इससे पहले कि आग को नियंत्रित किया और बुझाया जा सके, कैथेड्रल के भवन का शिखर और छत का बड़ा हिस्सा क्षतिग्रस्त हो गया और साथ ही इसकी दीवारों के ऊपरी भाग को भी अत्यधिक हानि पहुँची। सौभाग्य से भीतरी भाग को अधिक क्षति नहीं पहुँची और इसका कारण पत्थरों की गुंबदाकार छत थी, जिसने आग में भस्म होकर गिरती हुई छत को बड़ी सीमा तक संभाल लिया। कैथेड्रल में बड़ी संख्या में कलाकृतियाँ और अन्य ऐतिहासिक बहुमूल्य वस्तुएँ थीं, जिनमें से कुछ को जल्दी ही निकाल लिया गया, जबकि कई अन्य क्षतिग्रस्त या नष्ट हो गईं। यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में सम्मिलित इस गिरजाघर का निर्माण मूलतः बारहवीं सदी में सीन नदी के किनारे आरंभ हुआ था और उसके पश्चात कई बार इसका पुनर्निर्माण किया गया। लकड़ी से निर्मित छत और शिखर ने इसे आग के प्रति विशेष रूप से वध्य बना दिया। इस कैथेड्रल को इतिहास के बहुमूल्य खजाने के रूप में दूर दूर तक जाना माना जाता है। फ्रांस के पूर्व सम्राट नेपोलियन का राज्याभिषेक 2 दिसंबर 1804 को इसी स्थान पर हुआ था। ये विश्व भर में ईसाइयत के कुछ सबसे श्रद्धेय धार्मिक प्रतीकों का स्थान भी था। सिंहासन के मुकुट के कुछ अंश और पेरिस के संरक्षक सेंट अर्थात सेंट डेनिस तथा सेंट जेनेवीव के स्मृति चिन्ह इसके गुंबद के मुर्गे के आकार के शिखर में रखे गए थे। आरंभ में इनके भी क्षतिग्रस्त होने के समाचार आए, किंतु वे असत्य निकले क्योंकि मुकुट नोत्रे डेम की एक विशेष सेवा के लिए हटा लिए गए थे। कला इतिहासकारों को इस बात से अत्यंत राहत मिली कि कैथेड्रल की तीन प्रसिद्ध रोज विंडो को बचा लिया गया। फ्रांस के राष्ट्रपति श्री इमैनुअल मैक्रोन ने वचन दिया कि उनकी सरकार कैथेड्रल का मूल स्वरूप पुनर्स्थापित करेगी और उन्होंने तत्काल इस कार्य के लिए निधियाँ जुटाने का अभियान आरंभ कर दिया। 24 घंटों के भीतर 90 करोड़ यूरो की धनराशि एकत्र भी हो गई। फ्रांस के अन्य अनेक ऐतिहासिक भवनों के समान इस कैथेड्रल का भी कोई बीमा नहीं था, क्योंकि वहाँ ऐसे भवनों के बीमे के लिए प्रीमियम के रूप में अत्यंत ऊँची धनराशि चुकानी पड़ती है। इसलिए कैथेड्रल के पुनर्निर्माण का दायित्व सरकार को ही उठाना होगा। धरोहर के संरक्षण से जुड़े संगठन फाउंडेशन डू पैट्रिमोइन के अनुसार कैथेड्रल को हुई क्षतियों की मरम्मत पर सैकड़ों लाख यूरो व्यय करने पड़ सकते हैं। तथापि लागत के किसी भी अनुमान में कैथेड्रल के भीतर रखी प्राचीन कलाकृतियों और शिल्पों को हुई क्षति संभवतः सम्मिलित नहीं की जा सकेगी। फ्रांस के राष्ट्रपति ने यद्यपि आशा व्यक्त की है कि 2024 में पेरिस में होने वाले ओलंपिक खेलों से पहले कैथेड्रल को उसके मूल स्वरूप में लाया जा सकेगा, किंतु वास्तुशिल्पी इससे सहमत नहीं है।
प्रश्न, चीन की बेल्ट और रोड पहल कहाँ जा रही है? चीन की बेल्ट और रोड पहल अर्थात B R I belt and road initiative को मानव इतिहास की अब तक की सबसे बड़ी आधारभूत ढांचा परियोजना माना जा रहा है। इसे O B O R one belt one road भी कहा जाता है। इसने विश्व भर के एक सौ तिहत्तर देशों का सहयोग पहले ही प्राप्त कर लिया है और कई अन्य देश भी इस परियोजना में रुचि प्रकट कर रहे हैं। ये परियोजना चीन की वित्तीय शक्ति का वैश्विक प्रदर्शन है, जिसमें चीनी उद्यमों ने वर्ष 2013 से 2018 के बीच बीआरआई देशों की अर्थव्यवस्थाओं में 90 अरब डॉलर से अधिक का निवेश किया है। इसी समयावधि में इन देशों की ओर से चीन ने मात्र 40 अरब डॉलर का निवेश प्राप्त किया। इटली इस परियोजना से जुड़ने वाला जी सेवन समूह का पहला देश बन गया है और इसी के साथ बीआरआई अपने उद्देश्य को साकार करने के सर्वाधिक निकट आ गई है। इटली एकमात्र बड़ा नाम नहीं है जिसने बीआरआई से जुड़ने में रुचि प्रकट की है, परंतु इसे भारत सहित उन बहुत सारे देशों की चिंता समाप्त नहीं हुई जो बीआरआई को विश्व भर में अपना आधिपत्य सुदृढ़ करने का चीनी प्रयास मानते हैं। बीजिंग में हाल ही में आयोजित दूसरी बेल्ट एंड रोड फोरम अर्थात बीआरएफ की बैठक का उपयोग चीन ने इन चिंताओं का उत्तर देने के मंच के रूप में किया। फोरम में एक संयुक्त वक्तव्य प्रसारित किया गया जिसमें सभी भागीदार राष्ट्रों की संप्रभुता और भूभागीय अखंडता के प्रति सम्मान की वचनबद्धता व्यक्त की गई। दूसरे बीआरएफ में 36 विश्व नेताओं के साथ संयुक्त राष्ट्र के महासचिव और आईएमएफ के प्रबंध निदेशक ने भाग लिया, जबकि पहले बीआरएफ में 29 विश्व नेता ही उपस्थित थे, जो बीआरआई की बढ़ती स्वीकार्यता का संकेत है। वक्तव्य में चीन ने इसके सदस्य राष्ट्रों को परियोजना के सभी उपक्रमों में पारदर्शिता और खुलापन अपनाने और बनाए रखने का ही का भी आश्वासन दिया। तथापि ऐसी घोषणाओं का क्रियान्वयन अभी होना है, क्योंकि वर्तमान स्थिति में बीआरआई को बहुपक्षीय परियोजनाओं के समुच्चय के रूप में नहीं, अपितु द्विपक्षीय परियोजनाओं के समुच्चय के रूप में परिभाषित करना कहीं अधिक अच्छा है। पृष्ठ संख्या 178। भारत बीआरआई के संबंध में अपने विचार पूर्ण स्पष्टता के से सामने रख चुका है। इसने बीआरआई से जुड़ने से मुख्य रूप से इसलिए इनकार कर दिया क्योंकि इसके अंतर्गत पाकिस्तान को चीन से जोड़ने के लिए बनाया जा रहा चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारा अर्थात CPEC China Pakistan economic corridor Pakistan के कब्जे वाले कश्मीर अर्थात पीओके से गुजरता है, जो भारत की संप्रभुता के विरुद्ध जाता है। मारुति डीजल कारों का उत्पादन क्यों बंद कर रही है? मारुति सुजुकी का 1 अप्रैल 2020 से डीजल कारों का विनिर्माण बंद करने का निर्णय बड़ा है, किंतु पूर्णतः अप्रत्याशित नहीं है।
यही वो तिथि है जब बी एस सिक्स नियम लागू हो जाएँगे, जिनके अंतर्गत डीजल इंजनों को बहुत अधिक उन्नत बनाना होगा, जिसके परिणाम स्वरूप एक ही कार के पेट्रोल और डीजल संस्करण के मूल्यों में लगभग ढाई लाख रुपए का अंतर आ जाएगा। मारुति की घरेलू बिक्री में डीजल कारों का हिस्सा वर्तमान में 23 प्रतिशत के आसपास है और कंपनी ने 2018 से 2019 में कुल 4.63 लाख डीजल कारें बेची थीं। फॉक्सवैगन घोटाला, जिसमें कंपनी ने डीजल इंजन को स्वीकृति दिलवाने के लिए प्रयोगशाला में उत्सर्जन परीक्षणों के साथ छेड़छाड़ की थी, ईंधन के रूप में डीजल के लिए और भी अपयशकारी सिद्ध हुआ था और इसने इसकी छवि एक गंदे ईंधन के रूप में बना दी थी। बहुत से अध्ययनों ने दर्शाया है कि डीजल का धुआँ स्वास्थ्य के लिए पेट्रोल इंजनों से उत्पन्न धुएँ की तुलना में बहुत अधिक हानिकारक होता है। देश में निजी डीजल वाहनों का स्वर्णिम काल 21वीं सदी का पहला दशक था। 2012 से 2013 में भारत में कुल कारों की 48 प्रतिशत कारों में डीजल इंजन लगे थे। पेट्रोल कारों की तुलना में उनका मूल्य कहीं अधिक था, किंतु फिर भी डीजल कारों की मांग अधिक इसलिए थी क्योंकि पेट्रोल और डीजल ईंधनों के मूल्यों में अत्यधिक अंतर था, जो अपने शिखर पर 25 रुपए प्रति लीटर तक पहुँच गया था, जिसके कारण डीजल कारों के संचालन की लागत कम आती थी। तथापि 2014 में सरकार के द्वारा डीजल के मूल्यों को नियंत्रण मुक्त करने किए जाने के उपरांत इन दोनों ईंधनों के मूल्यों का अंतर लगातार कम होता गया है, जिसके कारण डीजल कारें प्रत्येक बीतते महीने के साथ कम आकर्षक होती गई हैं। ये इस तथ्य से भी सामने आता है कि 2018 से 2019 में भारत में बिकी कुल कारों में मात्र 22 प्रतिशत डीजल कारें थीं। इस प्रकार मारुति सुजुकी का निर्णय पर्यावरण के प्रति उसकी चिंता की अपेक्षा घटती हुई उपभोक्ता मांग से अधिक प्रेरित है, जैसा कि कंपनी के चेयरमैन और सीईओ श्री आर सी भार्गव ने कहा। एक अप्रैल से हमारे पास बिक्री के लिए डीजल कारें नहीं होंगी। इस बात के आधार पर कि अगले वर्ष ग्राहक बी एस सिक्स डीजल कारों के प्रति किस प्रकार प्रतिक्रिया करते हैं, यदि हमें लगता है कि ऐसी कारों का बाजार अब भी है तो हम समुचित समय के भीतर बी एस सिक्स डीजल वाहन का निर्माण करेंगे। अगला प्रश्न, नियंत्रण रेखा पर व्यापार बंद करने से आतंकवाद कैसे समाप्त होगा? वर्ष 2008 में विश्वास बहाली के उपायों अर्थात सीबीएम कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स के भाग के रूप में भारत और पाकिस्तान कश्मीर के बारामूला जिले के सलामाबाद, उरी और पुंछ जिले के चक्कां बाग में शुल्क मुक्त व्यापार आरंभ करने के लिए सहमत हुए थे। यह उस चार सूत्रीय प्रस्ताव का अंग था जो पाकिस्तान के तत्कालीन सैन्य शासक जनरल परवेज मुशर्रफ ने 2005 के आसपास रखा था।
एक दशक से कुछ अधिक समय में इस संभावनाशील पहल को तीसरी बार स्थगित करना पड़ा, जिसमें नवीनतम स्थगन 18 अप्रैल 2019 को लागू किया गया, जब केंद्रीय गृह मंत्रालय ने इन व्यापार मार्गों के माध्यम से भारत में लाए जा रहे अवैध हथियारों, मादक पदार्थों और नकली मुद्रा को लेकर चिंता व्यक्त करते हुए व्यापार पर रोक लगा दी। भारत और पाकिस्तान के बीच पारंपरिक सीमा पार व्यापार की तुलना में नियंत्रण रेखा पर होने वाला सीमा पार व्यापार बहुत से विशिष्ट लक्षणों के कारण भिन्न है। उदाहरण के लिए यह व्यापार वस्तु विनिमय प्रणाली, बार्टर सिस्टम के माध्यम से होता है, जिसका अर्थ है कि इसमें धन का लेन देन नहीं होता, अपितु वस्तुओं के बदले वस्तुओं का आदान प्रदान होता है। यही नहीं, इसमें लेन देन को निर्यात या आयात नहीं माना जाता, अपितु विनिमय करके लाया गया ट्रेडेड इन या विनिमय करके दिया गया ट्रेडेड आउट माना जाता है, क्योंकि ये व्यापार अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर नहीं हो रहा है। वर्तमान में इस व्यापार में सम्मिलित करने के लिए 21 वस्तुओं को स्वीकृति दी गई है और ये व्यापार सप्ताह के चार निर्धारित दिन ही होता है। इस व्यापार की मात्रा में वृद्धि ने सीमा के दोनों ओर कई विशेषज्ञों को आश्चर्यचकित किया है। 2018 से 2019 में इसके अंतर्गत 441 करोड़ पाकिस्तानी रुपए और चार सौ चौवन करोड़ भारतीय रुपए का व्यापार हुआ था, जिससे इस व्यापार में लगे लोगों के लिए लगभग 1.6 लाख दिनों का कार्य सृजित हुआ था। तथापि सारे उजले पक्षों के उपरांत भी भारतीय प्राधिकारियों ने नियंत्रण रेखा पर हो रहे व्यापार को लेकर अनेक चिंताएं प्रकट की हैं, जो प्रमाण के बिना प्रकट नहीं की गई हैं। अतीत में भारतीय एजेंसियां मादक पदार्थों और हथियारों की खेप जब्त कर चुकी है। 2017 में राज्य पुलिस ने पाकिस्तान से आ रहे कपड़ों के एक ट्रक में छियासठ दशमलव पाँच किलोग्राम हेरोइन पकड़ी थी। उसी वर्ष पाकिस्तानी सामानों में छिपाकर लाई जा रही एक करोड़ रुपए मूल्य की नकली मुद्रा बरामद की गई थी। भारत शुल्क मुक्त व्यापार के प्रावधानों के दुरुपयोग को लेकर भी चिंतित है, क्योंकि ऐसे अनेक उदाहरण सामने आए हैं जब पाकिस्तानी व्यापारी अमेरिका के कैलिफोर्निया बादामों का अवैध व्यापार करते पकड़े गए हैं, जबकि ये व्यापार केवल स्थानीय स्रोतों से प्राप्त वस्तुओं के लिए है। इस समस्या से निपटने का एक विकल्प ये हो सकता है कि ट्रक बॉडी स्कैनर स्थापित किए जाएं, जिनसे ट्रकों की जांच करना आसान हो और उन्हें नकली मुद्रा, हथियार और मादक पदार्थ जैसी अवांछित वस्तुएं लाने से भयपूर्वक रोका जा सके। किंतु इस आशय का प्रस्ताव 2010 से लंबित है। तथापि नियंत्रण रेखा पर सीमा पार व्यापार के शीघ्र बहाल होने की संभावना कम ही है। पृष्ठ संख्या एक सौ उन्यासी। इस पृष्ठ पर विज्ञापन छपा हुआ है। पृष्ठ संख्या 180।